Hello my dear students, how are you? I am Harsh Behari Srivastava, law expert, Pariksha Refresher online law classes from Allahabad. Dear student, आज का जो वीडियो है आप लोग के UP PCSJ के प्रीलिम्स के एग्जामिनेशन में जो डिले हो रहा है उसी से लेकर बनाया गया है। आप लोग को बताया गया था कि जो कमीशन का Result है वो फोर्टीन मार्च के पहले पहले आ जाएगा और आज फिफ्टीन मार्च हो गया, Result नहीं आया। क्यों Result नहीं आया इसके बारे में सर आपको इस वीडियो में पूरा डिटेल बताने जा रहे हैं। जिन लोगों ने अभी तक Pariksha Refresher यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। डियर स्टूडेंट, आप Telegram से भी Pariksha Refresher के थ्रू सर से जुड़ सकते हैं। तो डियर स्टूडेंट, आप लोग ने जो PCSJ का एग्ज़ाम दिया था जिसका Result फोर्टीन जनवरी मार्च के पहले पहले आना था, क्यों नहीं आया है, आप इसी को आपको इस वीडियो के द्वारा आपको बताना चाहते हैं। <clears throat> देखिए सर, एक लिटिगेशन आप लोग को बताना चाहते हैं। एक लिटिगेशन हो गया था, विवाद हो गया था, मुकदमा हो गया था कमीशन के अगेंस्ट, जिसके कारण Result रुक गया है। आज इसको आप लोग को पूरा हम बताना चाहते हैं कि वो मैटर क्या था और क्यों ये Result आप लोगों के लिए रुका। तो देखिए डियर स्टूडेंट, आप लोग को जैसे मालूम है कि पब्लिक सर्विस कमीशन ने जो वैकेंसी एडवर्टाइज़ की थी, उस वैकेंसी का जो फॉर्म था जिसका एग्ज़ाम आप लोग को 12 फरवरी को लिया गया। तो इसमें देखिए एक कैंडिडेट थे, उन्होंने भी फॉर्म फिलअप किया था, उनका नाम था कृष्णकांत सिंह। जो कृष्णकांत सिंह जी थे ये एक दिव्यांग व्यक्ति हैं और इन्होंने दिव्यांग श्रेणी में अपने फॉर्म को डाला। लेकिन जो पब्लिक सर्विस कमीशन ने जब फॉर्म को शॉर्ट आउट किया तो 27 जनवरी 2023 को इनका फॉर्म रिजेक्ट कर दिया और रिजेक्ट करते हुए रीज़न ये बताया कि आपने जो PCSJ का फॉर्म डाला है, आपने जो दिव्यांग श्रेणी में आप जिस कैटेगरी की डिमांड कर रहे हैं आप उसके अंतर्गत नहीं आते, इसीलिए आपका फॉर्म रिजेक्ट किया जा रहा है। और अगर आप कमीशन के निर्णय से संतुष्ट नहीं हैं तो आप इसको ऑनरेबल कोर्ट में चैलेंज कर सकते हैं। तो इसका कृष्णकांत जी ने क्या किया कि ऑनरेबल इलाहाबाद हाई कोर्ट में एक रिट फाइल किया, जिस रिट का नंबर है रिट नंबर 1331 1331 2023। जब इन्होंने इस रिट को फाइल किया, इन्होंने पार्टीज़ बनाई state of UP and others, इसमें कमीशन को और स्टेट के राज्य सरकार को सभी को इन्होंने पार्टीज़ बनाया। तो कमीशन ऑनरेबल कोर्ट में दो दो जज साहब बैठे थे, honourable justice Ramesh Sinha ji, honourable justice Subhash Vidyarthi ji. इनकी डबल बेंच ने इनके मैटर को सुना और 10 फरवरी 10 फरवरी 2023 को एक इंटरिम ऑर्डर दिया कृष्णकांत जी के फेवर में। कमीशन को डायरेक्शन दिया कि आप इनको एग्ज़ाम देने दीजिए और जो फाइनल ऑर्डर होगा फिर उसके अकॉर्डिंग आप इनके कैंडिडेचर को फिक्स करिएगा। इसका फ़ायदा ये मिला कि जो 12 फरवरी 2023 को आप लोग का पीसीएसजे का प्रीलिम्स का एग्जामिनेशन था, उसमें जो पिटिशनर थे कृष्णकांत सिंह वो भी अपीयर हुए और कमीशन को चार हफ्ते के अंदर अपना जवाब देना था। देखिए, कमीशन ने Result तो पूरा तैयार कर लिया और कमीशन ने ये डिसाइड किया था कि मुझे 9 मार्च से 14 मार्च के बीच इस Result को 100 परसेंट पब्लिश कर देना है और ख़ासकर 11 मार्च को तो पूरी Result आने की संभावना थी, सैटरडे का दिन था, पूरी पॉसिबिलिटी थी कि Result आप लोग का आउट हो जाएगा। कमीशन के चेयरमैन ने जब अपने लीगल सेल से बात किया तो लीगल सेल ने चेयरमैन साहब को ये एडवाइस दिया कि देखिए, अभी कोर्ट ने चूँकि इंटरिम ऑर्डर दिया है, अभी कोर्ट ने फाइनल कोई ऑर्डर नहीं दिया है, अगर आप Result निकाल देंगे तो ये कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट माना जाएगा। इसलिए जो चेयरमैन साहब थे पब्लिक सर्विस कमीशन के, Result को पब्लिश नहीं किया गया। देखिए डियर स्टूडेंट, अब आप लोग का Result कैसे आएगा? तो देखिए, जो कमीशन, जो ऑनरेबल हाई कोर्ट ने इस केस की अगली डेट फिक्स की है, वो फिक्स की है थर्ड अप्रैल, थर्ड अप्रैल 2023, तीन अप्रैल 2023 की डेट इसकी हियरिंग के लिए फिक्स किया है। तो देखिए, public service commission honourable high court से ये डिमांड कर रहा है कि आप अगर मुझे Result निकालने की परमिशन दे दीजिए तो मैं Result को आउट कर दूं, क्योंकि मैंने मेंस की डेट को ऑलरेडी फिक्स कर रखी है। आप लोग को पता होना चाहिए कि पब्लिक सर्विस कमीशन ने आप लोग के UP PCSJ judiciary की जो मेंस की डेट है तेईस मई, चौबीस मई और पच्चीस मई को पहले से फिक्स कर रखी है और उसमें कोई भी परिवर्तन नहीं होगा। ये बिल्कुल आप दिमाग में मत रखिएगा कि इसमें जो है ऑनरेबल कोर्ट में केस चल रहा है तो इसलिए डेट आगे बढ़ेगी। तो कमीशन ऑनरेबल कोर्ट से ये डिमांड कर रहा है, ये रिक्वेस्ट कर रहा है कि आप मुझे Result निकालने की परमिशन दे दीजिए और जो Result होगा वो कृष्णकांत सिंह जी के फाइनल डिस्पोजल पर डिपेंड करेगा। अगर कृष्णकांत जी को अलाउ हो जाता है प्लस वो प्रीलिम्स क्वालिफाई करते हैं तो वो भी मेंस के लिए इंटाइटल होंगे। तो देखिए डियर स्टूडेंट, दो पॉसिबिलिटीज़ है। एक तो अगर ऑनरेबल कोर्ट कमीशन को परमिशन दे देता है, कमीशन के रिक्वेस्ट को अलाउ कर देता है, किसी टाइम किसी दिन आपका Result आउट हो जाएगा। आप लोग ये गलत फहमी मत रहिएगा कि एग्ज़ाम पोस्टपोन्ड होगा। दू-, दूसरा ये है कि मैक्सिमम तीन अप्रैल को तो फाइनल हियरिंग होकर Result आप लोग को आउट हो जाएगा। आप लोग अपने पढ़ाई के प्रति बिल्कुल लापरवाही मत बरतिए।
कमीशन ने चूँकि मेंस की डेट ऑलरेडी घोषित कर रखी है तो कमीशन अपना एग्ज़ाम उसी डेट पर लेगा 23, 24, 25 मई को। ये बिल्कुल भ्रम में मत रहिएगा कि उसको आगे बढ़ा दिया जाएगा। तो आप लोग वेट करें और बहुत ही जल्दी आप लोग का कमीशन के द्वारा Result निकाला जाएगा। तो डियर स्टूडेंट, ये न्यूली अपडेट थी आप लोगों के लिए, क्योंकि सर ने खुद भी कहा था पिछले वीडियो में कि आप लोग को 14 मार्च तक Result मिल जाएगा। मैं भी चिंतित था, मैंने भी कल एनालाइज किया, रिसर्च किया, पता लगाया, तो ये फैक्ट्स आपके लिए सामने आया, तो आपके लिए मैं ये वीडियो लेकर आपके लिए आया हूँ। देखिए, जिन स्टूडेंटों को प्रीवियस वीडियोस में कट ऑफ बता दी गई थी कि जनरल का क्या कट ऑफ होगा, गर्ल्स की क्या कट ऑफ होगा, ओ बी सी का क्या कट ऑफ होगा, पी सी एस जे में एस सी कैटेगरी के स्टूडेंटों क्या कट ऑफ होगा, ई डब्ल्यू एस का क्या कट ऑफ होगा। अगर आप उस कट ऑफ में आते हैं तो अपनी पढ़ाई को जारी रखिए तेज़ी से, अदरवाइज़ आपके पास इतना समय नहीं रहेगा कि आप Result आने के बाद तैयारी करेंगे तो आपका कुछ नहीं हो पाएगा। <clears throat> डियर स्टूडेंट, आपको बताना चाहते हैं कि जो परीक्षा सर का Pariksha Refresher online law classes है, जिसमें आप लोग पिछले 31 ईयर से जुडिशल के स्टूडेंट इससे जुड़े हुए हैं, उनको ये बताना चाहते हैं कि सर की ओर से एक नया बैच स्टार्ट हो रहा है 20 मार्च 2023। देखिए, जो 20 मार्च 2023 का बैच है ये सुबह 9 बजे है, मॉर्निंग में 9 ए एम पर, और ये बैच Minor act से जुड़ा हुआ है। ये Minor act की क्लास चलेगी उन स्टूडेंटों के लिए जिन्होंने बिहार judiciary का फॉर्म डाला है, जिनका एग्ज़ाम है 4 जून को। जो स्टूडेंट एमपी judiciary की तैयारी कर रहे हैं उसमें Minor act आता है। जो स्टूडेंट राजस्थान judiciary की तैयारी कर रहे हैं, जो Minor act आता है, उनके लिए ये बैच स्टार्ट हो रहा है 9 बजे। इसमें आपको करना क्या है कि सर का जो ये सेकंड वाला नंबर शो कर रहा है 9005078691, इस पर व्हाट्सअप करके आप अपना आधार की face side back side photo डालेंगे। इसके बाद आपको कोचिंग का अकाउंट नंबर जाएगा, उसमें आपको फ़ीस डिपॉजिट करनी पड़ेगी। इसके बाद आप बैच से जुड़ जाएंगे। 9 बजे सुबह 20 मार्च को ये बैच स्टार्ट हो रहा है। देखिए डियर स्टूडेंट, दूसरा बैच Pariksha Refresher online law classes का प्रीलिम्स का स्टार्ट हो रहा है 25 मार्च 2023। ये उदय बैच है प्रीलिम्स के लिए, उदय बैच 25 मार्च 2023 को 6:30 बजे शाम को। इसमें जो पेपर आप लोग का स्टार्ट होगा इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट, भारतीय संविदा अधिनियम। इसमें भी एडमिशन लेने के लिए आपको ये क्लासेस का व्हाट्सअप नंबर दिया है, इसमें आप मैसेज डालकर, मैसेज का मतलब कि आधार के फेस साइड बैक साइड डालकर।
आप इसमें एडमिशन की शुरुआत कर सकते हैं। और तीसरा बैच डियर स्टूडेंट आप लोग के लिए स्टार्ट हो रहा है, जो फाउंडेशन बैच है। फाउंडेशन बैच ये उन लोगों के लिए ज़्यादा बेनिफिशरी होता है जो सर्विस क्लास में है, जो लोग एडवोकेट है, जो हाउस वाइफ है, उनके लिए एक बैच रात में आठ बजे चलता है। फर्स्ट अप्रैल से 2023, फर्स्ट अप्रैल 2023 रात में आठ बजे से इस पर स्टार्ट हो रहा है इंडियन एविडेंस एक्ट, भारतीय साक्ष्य अधिनियम। इसमें भी एनरोल्ड होने के लिए आपको जो क्लासेस के नंबर बताए गए हैं उसमें आप अपना फेस साइड बैक साइड का आधार भेजकर क्लास से जोड़ सकते हैं। और देखिए डियर स्टूडेंट, जो स्टूडेंट मेंस की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए एक बैच स्टार्ट हो चुका है दिन में ग्यारह बजे से ग्यारह बजे से बारह बजे का। मेंस वाले स्टूडेंटों के लिए ग्यारह बजे से बारह बजे का बैच स्टार्ट हो गया है। UP judiciary के मेंस की तैयारी करने वाले, बिहार जुडिशरी की तैयारी करने वाले, उत्तराखंड की तैयारी करने वाले, मध्य प्रदेश राजस्थान की तैयारी करने वालों के लिए ग्यारह बजे से बारह बजे का बैच है सफलता बैच, सफलता बैच। तो देखिए ये सारे बैचेस जुडिशरी के स्टूडेंटों के लिए इसमें रन कर रहे हैं। किसी स्टूडेंट को अगर कोई प्रॉब्लम हो रही, नहीं समझ में आ रहा है, तो वो सर को व्हाट्सएप पर मैसेज डाल के पूछ भी सकता है कि सर मुझे क्लियर कर दीजिए कौन सा बैच कब चलेगा। बीस मार्च को नौ बजे सुबह स्टार्ट हो रहा है Minor act. पच्चीस मार्च को दो हज़ार, पच्चीस मार्च दो हज़ार तेईस को साढ़े छः बजे स्टार्ट हो रहा है इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट। दिन में ग्यारह बजे से बारह बजे मेंस की क्लास रन कर रही है। और एक अप्रैल दो हज़ार तेईस से रात में आठ बजे फाउंडेशन बैच पर इंडियन एविडेंस एक्ट की क्लास आप लोग के लिए चल रही है। तो देखिए डियर स्टूडेंट, जिन लोगों ने अभी तक Pariksha Refresher यूट्यूब चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है, जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। Thank you my dear student.